दोस्तों, काफ़ी लोग का YouTube चैनल इसलिए मोनेटाइज नहीं हो पाता क्योंकि उनके YouTube चैनल पर रीयूज कंटेंट आ जाता है। और काफ़ी लोग का YouTube चैनल मोनेटाइज भी हो जाता है, लेकिन monetization reject हो जाता है रीयूज कंटेंट के कारण। और काफ़ी बार तो ऐसा होता है कि बिना मतलब का YouTube चैनल पर रीयूज कंटेंट आ जाता है, तब भी monetization reject हो जाता है। तो दोस्तों, शुरुआती समय में क्या होता है कि जब हमारे YouTube चैनल पर एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार घंटे का जब वॉच टाइम पूरा हो जाता है, उसके बाद हमारे YouTube चैनल पर रीयूज कंटेंट है तो हमारा monetization reject हो जाएगा। जब हम अप्लाई करेंगे ना तो वहाँ पर रिजेक्ट हो जाएगा। तो उस समय हमको करना क्या है कि हमें पता चल जाता है ना कि कौन कौन वीडियो पर रीयूज कंटेंट आया होगा, वो वीडियो को आपको डिलीट करना है। अगर आपने किसी का वीडियो डाउनलोड करके अपने YouTube चैनल पर अपलोड किया हो बिना किसी मेहनत के, तो वो वीडियो आपको डिलीट करना है। या फिर आपका दो YouTube चैनल है और एक ही वीडियो को दो YouTube चैनल पर अपलोड कर रहे हो तो वहाँ पर भी आपको वीडियो डिलीट करना पड़ेगा। या फिर बड़े बड़े यूट्यूबर का वीडियो डाउनलोड कर कर अपने YouTube चैनल पर अपलोड कर रहे हो बिना किसी मेहनत के, तो वो वीडियो भी आपको डिलीट करना पड़ेगा, बिल्कुल डिलीट करना पड़ेगा। दोस्तों, कई बार क्या होता है कि जो बड़े यूट्यूबर है वो कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं देते हैं, लेकिन हमारे YouTube चैनल पर YouTube की तरफ से रीयूज कंटेंट आ जाता है, बिल्कुल आ जाता है। देखिए, बड़े बड़े यूट्यूबर का तो चैनल मोनेटाइज होता है तो वो कॉपीराइट स्ट्राइक दे सकता है, लेकिन वो देते नहीं है। लेकिन फिर भी हमारे YouTube चैनल पर रीयूज कंटेंट आ जाता है YouTube की तरफ से। तो ये गलती अगर आप कर रहे हो अपने YouTube चैनल पर तो आपका monetization reject कर दिया जाएगा, बिल्कुल कर दिया जाएगा। काफ़ी लोग जो है रिएक्शन का वीडियो बनाते हैं और अपनी जो वीडियो ना छोटा सा रखेंगे, और जो वीडियो डाउनलोड कर कर मतलब अपलोड करते हैं ना, वो वीडियो का बैकग्राउंड बड़ा रखेंगे, तब भी आपके YouTube चैनल पर रीयूज कंटेंट आ जाएगा। अगर आपको रिएक्शन वीडियो बनाना तो अपनी वीडियो बड़ा रखो बैकग्राउंड, और उस वीडियो को मतलब छोटा सा यूज करो, छोटा सा पार्ट में यूज करो, तब आपके YouTube चैनल पर रीयूज कंटेंट नहीं आएगा। और वॉइस ओवर भी करना पड़ेगा आपको, मेहनत भी करना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि डाउनलोड किए और अपना वीडियो लगाए और अपनी फ़ोटो लगाए और वीडियो को एडिट किए और अपने YouTube चैनल पर अपलोड कर दिए, तब भी दोस्तों रीयूज कंटेंट आ जाएगा। वहाँ पर आपको मेहनत दिखाना पड़ेगा, तभी आपके YouTube चैनल पर रीयूज कंटेंट नहीं आएगा। मान लीजिए कि अगर आपके चैनल पर रीयूज कंटेंट आता है तो आपका जो monetization है ना, वो मतलब आपका YouTube चैनल मोनेटाइज नहीं होगा। एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम भी पूरा हो जाएगा ना, तब भी नहीं होगा। तो वैसे में आपको करना क्या है कि जो चीज़ मैं आपको बताया हूँ कि किसी का भी अगर आपने वीडियो डाउनलोड करके अपने YouTube चैनल पर अपलोड किया है तो वो वीडियो डिलीट करना पड़ेगा। या फिर अदर सोशल मीडिया से चाहे शॉर्ट वीडियो चाहे लॉन्ग वीडियो डाउनलोड कर कर अपने YouTube चैनल पर अपलोड किया हो तब भी डिलीट करना पड़ेगा। या फिर एक वीडियो को दो YouTube चैनल पर अपलोड किया हो तब भी आपको वो वीडियो डिलीट करना पड़ेगा। और दोस्तों, एक ही वीडियो को अपने YouTube चैनल पर बार बार मतलब अपलोड कर रहे हो तो कई बार क्या होता है कि रिपीटेड कंटेंट आ जाता है और कई बार क्या होता है कि रीयूज कंटेंट भी आ जाता है, तो वो वीडियो भी आपको डिलीट करना पड़ेगा। एक वीडियो को दो बार अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड नहीं करना, बिल्कुल नहीं करना, नहीं तो आपका यूट्यूब चैनल कभी नहीं मोनेटाइज होगा। तो ऐसे में आपको लगता है ना कि आपके यूट्यूब चैनल पर कौन-कौन सी वीडियो पर रीयूज कंटेंट आ सकता है, तो वो वीडियो आप डिलीट करो और एक महीने बाद जो है मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करो, तो आपका यूट्यूब चैनल मोनेटाइज हो जाएगा। और काफ़ी लोगों का तो क्या होता है ना कि यूट्यूब चैनल मोनेटाइज हो जाता है तो उन्हें ये लगता है कि बस यूट्यूब चैनल मोनेटाइज हो गया, उसके बाद मैं किसी का भी वीडियो डाउनलोड कर कर अपने यूट्यूब चैनल पर डालूँ, लेकिन monetization reject नहीं होगा। तो दोस्तों आप गलत सोच रहे हो, आपका monetization reject हो जाएगा। उस समय आपको करना क्या है कि वीडियो आपको डिलीट नहीं करना है। जब आपका यूट्यूब चैनल मोनेटाइज हो जाता है उसके बाद रीयूज कंटेंट के कारण monetization reject होता है, तो उस समय आपको वीडियो डिलीट नहीं करना है। चौदह दिन का यूट्यूब समय देता है, वहाँ पर आपको अपील करना है और अपील में आपको बताना है कि मैंने किसी का वीडियो डाउनलोड कर कर मतलब डाउनलोड कर कर अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड नहीं किया है, या फिर किसी अदर सोशल मीडिया का मैंने वीडियो डाउनलोड कर कर अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड नहीं किया। मतलब यह है कि मैंने कोई भी गलती नहीं किया, फिर भी मेरे यूट्यूब चैनल पर रीयूज कंटेंट आ जाता है। काफ़ी बार क्या होता है कि यूट्यूब की तरफ से आ जाता है, मतलब ऐसा ही यूट्यूब पकड़ नहीं पाता ना तो रीयूज कंटेंट दे देता है। काफ़ी बार ऐसा होता है। अगर आपने सच में गलती किया तो वहाँ पर जो आपका अपील का ऑप्शन है ना, वहाँ पर अपील जब आप करोगे ना तो अपील रिजेक्ट कर दिया जाएगा और आपका जो monetization है वो रिजेक्ट किया जाएगा, आपका अपील जो है स्वीकार नहीं किया जाएगा अगर आपने सच में गलती किया। अगर आपने गलती नहीं किया फिर भी रीयूज कंटेंट आया तो वहाँ पर आप अपील करके एक वीडियो बनाओ, वहाँ पर आप यूट्यूब को बता सकते हो कि मेरा ये मतलब अपनी यूट्यूब चैनल का स्क्रीनशॉट ले लेना है और वीडियो में ऐड करना है और बताना है कि मेरा ये यूट्यूब चैनल है और मैंने इस पर कोई भी गलती नहीं किया है, किसी का भी वीडियो डाउनलोड कर कर अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड नहीं किया, या शॉर्ट हो या लॉन्ग वीडियो, मतलब किसी का मैंने यूज नहीं किया, फिर भी मेरे यूट्यूब चैनल पर रीयूज कंटेंट आ रहा है। अगर दोस्तों यूट्यूब चेक करेगा आपके मतलब चैनल को, अगर सच में यूट्यूब की तरफ से गलती है तो रीयूज कंटेंट हटा दिया जाएगा, मतलब हट जाएगा और आप जो है आपका मोनेटाइजेशन मतलब आपका यूट्यूब चैनल दोबारा मोनेटाइज हो जाएगा। लेकिन दोस्तों अगर रीयूज कंटेंट मोनेटाइज हो रखा आपका चैनल और उसके बाद रीयूज कंटेंट के कारण monetization reject होता है, उसके बाद काफ़ी लोग मतलब डर जाते हैं और वीडियो डिलीट करने लग जाते हैं, तो उस समय क्या होगा, आपका गूगल एडसेंस अकाउंट है ना परमानेंट के लिए डिलीट हो जाएगा, मतलब monetization हमेशा के लिए रिजेक्ट हो जाएगा, अपील का जो ऑप्शन है वो भी हट जाएगा। तो आपको ये गलती नहीं करना है, हड़बड़ाना बिल्कुल नहीं है, शांत दिमाग से करना है। आप डिलीट तब करोगे ना जब आपका शुरुआती समय रहेगा एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार घंटे का जब आपका वॉच टाइम पूरा हो जाता है, उसके बाद रीयूज कंटेंट आता है, उसके बाद जो है आप वीडियो डिलीट कर सकते हो। लेकिन आपका यूट्यूब चैनल मोनेटाइज हो चुका है, उसके बाद डिलीट करते हो, मोनेटाइजेशन मतलब चैनल आपका मोनेटाइज हो गया, उसके बाद रीयूज कंटेंट आपके यूट्यूब चैनल पर आ गया है तो मोनेटाइजेशन रिजेक्ट हो जाता है, तब आप अप, मतलब डिलीट मत करना वीडियो, नहीं तो बहुत दिक्कत हो जाएगा आपका। परमानेंट के लिए गूगल एडसेंस अकाउंट सस्पेंड हो जाएगा, मतलब आप मोनेटाइजेशन आपका हमेशा के लिए रिजेक्ट रहेगा, कोई अपील का ऑप्शन नहीं दिया जाएगा, कुछ नहीं, हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगा। तो ये गलती आपको नहीं करना है, बिल्कुल नहीं करना। यही सारी चीज़ें मैं आपको बता रहा था और आपको मैंने बता ही दिया है कि रीयूज कंटेंट कैसे आता है। एक तो एक वीडियो को दो यूट्यूब चैनल पर अपलोड नहीं करना, किसी बड़े यूट्यूबर का शॉर्ट वीडियो हो या लॉन्ग वीडियो डाउनलोड कर कर अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड नहीं करना है, और अदर सोशल मीडिया का भी वीडियो डाउनलोड कर कर अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड नहीं करना। ये यूट्यूब की कम्युनिटी गाइडलाइन में कुछ रूल होता है जो यूट्यूब दे देता है। काफ़ी बार क्या होता है ना कि यूट्यूब से ही गलती हो जाता है, रीयूज कंटेंट दे देता, तो वहाँ पर आप अपील करके बता सकते हो यूट्यूब को, चौदह दिन का समय देता है यूट्यूब, वहाँ पर आप बता सकते हो, बिल्कुल बता सकते हो। तो ये गलती आपको नहीं करना। बाकी के लिए इतना ही। जय हिंद।